हरियाणा के अंबाला जिले में नारायणगढ़ शुगर मिल के बाहर धरना दे रहे किसान सड़कों पर उतर गए। किसानों ने भारतीय किसान यूनियन चढ़ूनी गुट की अगुवाई में शहजादपुर नारायणगढ़ रोड जाम कर दिया है, जिसकी वजह से आवाजाही बंद हो गई है। वहीं किसानों के प्रदर्शन को देखते हुए भारी पुलिस बल तैनात है। किसानों ने समाधान न निकालने पर बड़ा आंदोलन शुरू करने का ऐलान किया है। किसान भारतीय किसान यूनियन के जिला प्रधान मलकित सिंह की अगुवाई में सुबह 10 बजे से शुगर मिल के बाहर धरना दे रहे थे। इस दौरान एसडीएम जया शारदा और शुगर मिल प्रशासन से किसी बात को लेकर सहमति नहीं बनी तो किसान भड़क गए और शहजादपुर नारायणगढ़ रोड जाम कर दिया। किसानों द्वारा सड़क जाम करने के बाद राहगीरों को भारी परेशानी झेलनी पड़ रही है। एसडीएम ने किसानों से मांगा समय। किसान नेता मलकित सिंह ने बताया कि कोई ठोस आश्वासन न मिलने पर उन्होंने दोपहर करीब दो बजे शहजादपुर नारायणगढ़ रोड जाम कर दिया था। उसके बाद एसडीएम जया शारदा ने उनसे बातचीत की, लेकिन कोई ठोस आश्वासन नहीं मिला। एसडीएम ने किसानों से समय मांगा है। किसानों का कहना है कि शहजादपुर जनसंवाद कार्यक्रम के दौरान भी किसानों ने गन्ने की बकाया पेमेंट का मुद्दा सीएम मनोहर लाल के समक्ष उठाया था। उस दौरान सीएम ने साढ़े आठ करोड़ रुपए जारी करने का आश्वासन किसानों को दिया था। किसानों को चार दशमलव नौ शून्य करोड़ पेमेंट जारी की गई है, लेकिन अब बकाया साढ़े तीन करोड़ पेमेंट जारी करने से प्रशासन हाथ खड़े कर गया है। जिला प्रधान ने बताया कि शुगर मिल की तरफ 32 करोड़ पेमेंट थी, इनमें से 14 करोड़ रुपए अटका हुआ था। अभी भी किसानों ने तिरालीस करोड़ का नया गन्ना शुगर मिल को दिया है।
अपने आसपास से जुड़े ऐसे ही अपडेट्स पाने के लिए देखते रहिए Ambala Breaking News. हमें फेसबुक पर लाइक करें, यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें और अपने एप्पल और एंड्रॉयड मोबाइल फ़ोन के प्ले स्टोर से हमारी app Ambala breaking news download करें।